Exercise 10.2 का पहला क्वेश्चन आज हम देखने जा रहे हैं। पिछली वीडियो में हमारा एक्सरसाइज 10.1 कंप्लीट हो चुका है। अगर उसमें से आप कोई वीडियो मिस कर गए हों तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक्सरसाइज 10.1 आप उसमें जाके देख सकते हो। और अगर कुछ डाउट हुआ तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी भी है, आप नीचे में जाके देखोगे तो, और आप मेरे को ईमेल कर लीजिए तो मैं आपको उसमें अपने व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दूंगा। तो व्हाट्सएप में आप मेरे को कॉल करके या वीडियो कॉल करके आप मेरे से डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। तो एक्सरसाइज 10.2 हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। कोई ख़ास इंट्रोडक्शन तो इसमें है नहीं बताने के लिए, आपको जो भी बताना होगा इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए मैं आपको समझा दूंगा। तो इसको देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये है construct triangle X Y Z in which X Y is equals to 4.5 centimetre, Y Z is equals to 5 centimetre and Z X is equals to 6 centimetre. तो पिछले एक्सरसाइज में हमने ये सीखा था कि आ, किस तरीके से आप रूलर और यानी कि स्केल और राउंडर की मदद से आप दो पैरेलल लाइन को ड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पर इस एक्सरसाइज में हमको ट्राइंगल्स को ड्रॉ करना है। आ, उसका मेजरमेंट दे दिया है और हमको मेजरमेंट को लेके राउंडर की मदद से हमको ट्राइंगल ड्रॉ करना है। तो राउंडर की मदद से कैसे हम ट्राइंगल को ड्रॉ कर सकते हैं, चलिए इसको वाइट बोर्ड में देखते हैं। आप पिछले आ, कुछ चैप्टर से पहले एक चैप्टर पढ़े थे ट्राइंगल्स एंड इट्स प्रॉपर्टीज़, और एक और चैप्टर था कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्राइंगल्स। तो उसका कुछ हमको याद करना ज़रूरी है कि जैसे कि अगर हमको कोई ट्राइंगल अगर ड्रॉ करना है, कोई भी ट्राइंगल अगर हमको बनाना है, तो उसके लिए ये ज़रूरी होता था कि उसके जो दो साइड्स हैं, सपोज़ अगर ये ट्राइंगल है, ठीक, ये इसको मैं बड़ा कर देता हूँ, ये एक ट्राइंगल है ए बी सी, तो इसके जो दो साइड का जो लेंथ होगा वो तीसरे साइड के दो साइड के लेंथ का जो सम होगा वो तीसरे साइड से हमेशा बड़ा होगा, चाहे कोई भी ट्राइंगल हो। तो ये होता था A B plus B C is greater than A C, या फिर इन दोनों को ले लो तो B C plus A C is greater than A B, ठीक है। इन दोनों को भी ले सकते हो आप, A B plus A C is greater than B C. यानी कि अगर हमको एक ट्राइंगल ड्रॉ करना है तो उसका जो दो साइड है उनका सम जो है हमेशा तीसरे साइड से बड़ा होना चाहिए। अगर ऐसा कंडीशन नहीं है तो हम उस ट्राइंगल को ड्रॉ नहीं कर सकते, वैसा कोई भी ट्राइंगल नहीं बन सकता, ठीक है। अब एक चीज़ और आपको याद होगा, हम कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्राइंगल में पढ़ते थे। कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्राइंगल में अगर दो ट्राइंगल को हमको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है तो उसके बहुत सारे रूल्स होते थे, ठीक है। ये पी क्यू आर। अब इस बहुत सारे रूल्स में से एक रूल था एस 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 क्राइटेरियन। इसका मतलब अगर इन दोनों ट्राइंगल में जो साइड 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 है वो इक्वल है तो ये दोनों ट्राइंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होते थे। यानी कि अगर ए बी जो है, अगर ए बी पी क्यू के इक्वल है, ठीक है, और अगर बी सी क्यू आर के इक्वल है और अगर A C P Q P R के इक्वल है, तो इसका मतलब होगा कि triangle A B C congruent होगा ट्राइंगल पी क्यू आर के। कौन सा रूल से? S S S criterion rule से। <clears throat> इस एक्सरसाइज की इंट्रोडक्शन में कोई खास चीज़ नहीं था, इसलिए मैं उसके लिए अलग से वीडियो नहीं बनाया था। सिर्फ इतना ही पार्ट है जो आपको इस एक्सरसाइज में ध्यान में रखना है, ठीक है। कॉन्ग्रेंस ऑफ ट्राइंगल में बहुत सारे रूल्स हैं, उसको हम आगे के एक्सरसाइज में देखेंगे। और ये ट्राइंगल, जो ट्राइंगल का भी बहुत सारा रूल होता है, उसके एंगल सम प्रॉपर्टी भी है और एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी भी है, वो भी आगे हमारे काम आने वाला है। तो इस एक्सरसाइज में आपको इन दो पॉइंट्स को याद रखना है। इन दो पॉइंट्स को लेके हम यहाँ पर ट्राइंगल्स को ड्रॉ करेंगे, क्योंकि अब क्या करना है हमको, बिना रूलर के, या सॉरी बिना मतलब आ, ये समझो कि अब हमको सिर्फ, जैसे पिछले एक्सरसाइज में हमको दो पैरेलल लाइन ड्रॉ करना था सिर्फ कंपास और रूलर की मदद से, तो यहाँ पर हमको ट्राइंगल ड्रॉ करना है कंपास और रूलर की मदद से। तो अब देखते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन में जो जो दिया हुआ है उसको पहले लिख लेते हैं। ट्राइंगल हमको बनाना है, उस ट्राइंगल का नाम है XYZ, और यहाँ पर कुछ मेजरमेंट्स दिया हुआ है। एक्स वाई का मेजरमेंट है 4.5 सेंटीमीटर, वाई जेड का जो मेजरमेंट है वो है 5 सेंटीमीटर, और एक तीसरा साइड जो दिया हुआ है जेड एक्स, उसका मेजरमेंट दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर अब हमको ये देखना ज़रूरी है कि क्या इस मेजरमेंट से एक ट्राइंगल बन सकता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि दो साइड जो है उनका सम तीसरे साइड से बड़ा होना चाहिए। अगर आप 4.5 और 5 को ऐड करोगे तो वो 6 से बड़ा हो जाएगा, अगर 5 और 6 को ऐड करोगे तो वो 4.5 से बड़ा रहेगा, और अगर 6 और 4.5 को ऐड करते हो तो वो 5 से बड़ा हो जाएगा। इसका मतलब इस जो मेजरमेंट दिया हुआ है इस मेजरमेंट से एक ट्राइंगल बनाया जा सकता है। तो अब हमको ट्राइंगल बनाने के लिए सबसे पहले एक रफ आइडिया लेना ज़रूरी है। तो आप एक रफ स्केच बनाओगे कि ट्राइंगल बनेगा किस तरीके से। ट्राइंगल बनाना है हमको एक्स वाई जेड। तो एक्स अगर ऊपर रहेगा, ठीक है, सपोज अगर ये एक्स रहेगा, यहाँ पर वाई और यहाँ पर जेड रहेगा, तो वाई जेड का मेजरमेंट हमारे पास 5 सेंटीमीटर है, ये हो जाएगा 5 सेंटीमीटर का, ठीक। उसके बाद ये अगर x है तो एक्स वाई का देखेंगे, एक्स वाई का मेजरमेंट है 4.5 सेंटीमीटर, तो 4.5 सेंटीमीटर लेंगे तो ज़्यादा दूर नहीं जाएगा, वो यहाँ इस तरीके से आएगा, ज़्यादा बेंड नहीं होगा, सिर्फ इस तरीके से आ जाएगा 4.5 सेंटीमीटर, इससे छोटे ही होगा। और जेड एक्स, जेड एक्स मतलब अगर ये एक्स है तो इन दोनों लाइन को जोड़ने से ये जेड एक्स बन जाएगा, और इसका मेजरमेंट होगा 6 सेंटीमीटर, ये 4.5 सेंटीमीटर। तो अब ये हमको एक रफ आइडिया मिल गया कि किस तरीके से हमको डायग्राम ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले स्केल से हम एक 6 सेंटीमीटर, सॉरी वाई जेड का जो दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर का एक बेस लाइन बना लेंगे, लाइन सेगमेंट सॉरी, ठीक है। ये दिया हुआ मेजरमेंट 5 सेंटीमीटर और इसका नाम होगा वाई जेड, ठीक।
इस लाइन को ड्रॉ करने के बाद हमको पता है ये x यहाँ पर कहीं पर है, x का मेजरमेंट हमको दिया हुआ है, सॉरी XY का मेजरमेंट दिया हुआ है 4.5 सेंटीमीटर। आप अपने स्केल में, सॉरी अपने राउंडर में पेंसिल को फंसा के स्केल में नाप लोगे 4.5 सेंटीमीटर कितना होता है, ठीक है। फिर y में अपने राउंडर का पिन पॉइंट को प्लेस करके एक आर्क इस तरफ ड्रॉ करोगे, क्योंकि आपको एक आइडिया मिल गया है कि कहाँ पर बनेगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर एक आर्क इस तरीके से ड्रॉ करोगे, तो सपोज ये आर्क यहाँ पर ऐसा बनता है, इस तरीके का एक आर्क बन गया। अब आपको क्या करना है, x को फाइंड आउट करना है कि x है कहाँ पर। इस आर्क में कहीं ना कहीं x है, लेकिन है कहाँ पर, कहीं से भी हम ड्रॉ नहीं कर सकते। तो हम क्या करेंगे, अब देखते हैं एक्स जेड का मेजरमेंट, एक्स वाई का मेजरमेंट हो गया 4.5, एक्स जेड ये है जेड एक्स, ठीक है, इसका मेजरमेंट 6 सेंटीमीटर है। तो आप राउंडर और पेंसिल में 6 सेंटीमीटर का मेजरमेंट लोगे, स्केल में नाप लोगे और जेड में प्लेस करके इसको काटोगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस तरीके से कहीं पर कटेगा। तो ये जो इन दोनों आर्क का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा ये होगा x। अब आपको क्या करना है, इस x को यहाँ से y में आपको जोड़ देना है और इस x को यहाँ से z में ऐसे जोड़ देना है। जब आप मेजर करोगे तो मेजर करने पर ये 4.5 सेंटीमीटर आएगा और ये 6 सेंटीमीटर आएगा। बस इस क्वेश्चन में इतना ही है, आपको एक ट्रायंगल ड्रॉ करना था, वो भी आपके रूलर और कंपास की मदद से। तो इस तरीके से ड्रॉ करोगे। ये आपका एक रफ डायग्राम है, ये आप रफ में बना के एक आइडिया ले सकते हो कि किस तरीके से डायग्राम बनेगा, ठीक है। तो आपको फिर क्या करना है, इसका स्टेप्स लिख देना है। स्टेप्स आप सिंपल लिखोगे, draw, draw a line segment of 5 centimetre named X Z या सॉरी वाई जेड। फिर आप लोगे उसमें with Y as a centre and radius of 4.5, cut an arc above X Z sorry Y Z. फिर उसके बाद as Z as a centre with Z as a centre and radius of 6 centimetre, cut the below, cut the arc previous arc, ठीक है। फिर name the point of intersection of arc as X, now join X Y and X Z. बस ये इतना ही आपका स्टेप होगा, ठीक है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 10.2 का फर्स्ट क्वेश्चन।